अगर आपकी औरत किसी और मर्द से ठुकवाती है, तो अपनी औरत की ठुकाई करने से पहले एक गोली इस्तवाई को खालो, आठ घंते तक लगातार अपनी औरत को गोडी बना कर उसे दोड़ा कर उसकी ठुकाई करोगे, जब तक उसका पूरा पानी जाड़ कर उसे आपका बीर्य नहीं जड़ेगा अगर आपकी बीवी आप से मज़े ले ले कर नहीं ठुकवाती तो आप उसका पानी ज़ाल कर उसे गरม करके उसे संतुष्ट नहीं कर पाते अगर आप चाहते हैं की आपकी ओरत सिर्फ आपके सिवा किसी और से ना ठुकवाए तो आप इस दवाई को खा कर अपनी ओरत की ठुकाई करेंगे क्योंकि आप इस दवाई को खा लेंगे तो लगातार 6 घंटे तक अपनी ओरत की ठुकाई करेंगे 6 घंटे से 8 घंटे तक जब लगातार आप अपनी ओरत की ठुकाई करेंगे तो आपकी औरत का पूरा पानी जड़ जाएगा आपके औरत की गुफा फूल कर लाल हो जाएगी और आपकी औरत को खूब मजा आएगा कोई भी औरत हो कोई भी लड़की हो चाहती है कि उसका पती इतनी ठुकाई करे कि ताकि उसका पूरा पानी जड़कर उसे पूरी संतुष्टी मिल जाए औरतों को लड़कियों को तभी पूरी संतुष्टी मिलती है जब उनकी ठोकाई कम से कम धाई से तीन घंटे तक लगातार हो धाई से तीन घंटे तक जब औरतें और लड़कियां ठोकवा लेती हैं तब उनको हलका फुलका मज़ा आ जाता है लेकिन अगर आप इस दवाई को खाएंगे तो आप अपनी औरत को पूरी रात के लिए खुस कर पाएंगे क्योंकि एक गोली खाने वाले लोग आठ घंटे से नौ घंटे तक अपनी औरत की गुफा की ठुकाई करते हैं गुफा खुबला कर लाल कर देते हैं और पुरी रात औरत को दिस्तर में ठुकाई का मज़ा देते हैं अगर आपका बीर ये कम समय में जड़ जाता है तो आप इस दवाई को खा कर अपनी औरत की ठुकाई करिए आपकी औरत पुरी रात चिलाती रहेगी लेकिन आप उसकी ठुकाई करना बंद नहीं करोगे इस दवाई को ध्यान से देख लो और पहचान लो यह जामन के बीज की गीरी है जामन के बीज सुखाने के बाद उपर से छिलका निकानने के बाद आपको अंदर से जामन के बीज की गीरी मिलेगी एह गीरी औरत की ठुकाई करने से 10 मिनट पहले आपको एक गीरी ले करके एक गोली ले करके चबा चबा कर खाना है और भर पेट पानी पी लेना है 15 मिनट के बाद आपके अंदर ऐसा तूफान आएगा कि आप अपनी औरत की चड़ी फाल कर डायेक्ट घुसा कर उसकी ठुकाई करके पूरा पानी जार कर संतुष्ट कर देंगे जब तक अपनी औरत को संतुष्ट नहीं करोगे तब तक अपना हथियार निकालोगे नहीं बाए बाए